आप सभी के प्रश्न आते हैं कि दीदी अगर हमारे घर परिवार पर मांसाहार करते हैं तो कैसे हम सभी अपने घर पर विराजमान देवी देवताओं की पूजा करें, कैसे हमारे घर पर लड्डू गोपाल है या हमारे व्रत पूजा पाठ होती है तो कैसे उसे करना चाहिए। तो ध्यान से सुने और अंत तक वीडियो में बने रहिए। यह वीडियो आपके लिए बहुत ही काम का रहेगा। जैसे कि आप सभी जानते होंगे, सभी की अपनी अपनी धारणा है, अपना जीवन जीने का तरीका है। भारतवर्ष में कई परिवार ऐसे होते हैं जहाँ पर अंडा, मीट, मांस खाया जाता है और भगवान जी की भी विशेष जो है पूजा आराधना होती है। तो जीवन जीने का सबसे अपना अपना तरीका है, किसी को किसी चीज़ के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। ऐसी स्थिति में जहाँ तक संभव हो, जिस भी अवस्था में आप हों, परंतु आपको जो है किसी भी स्वरूप में मांसाहार तो नहीं करना चाहिए। यह शास्त्रों में भी लिखित बातें हैं। तमाम तरह की जब बीमारियाँ आती हैं तो डॉक्टर भी मना करते हैं कि मांसाहार, अंडे इत्यादि का सेवन ना करें तो अच्छा होगा, क्योंकि आजकल जो है कई तरह की दुख बीमारियाँ फैली होती हैं। मांसाहार अर्थाहार अर्थात कहने का अर्थ है कि शास्त्रों में जो निषेध कार्य हैं उनमें सबसे प्रमुख कहा गया है, जो कि एक मनुष्य को राक्षस के समान प्रवृत्ति का बना देता है। ऐसे में किसी के लिए यह बाध्यता तो नहीं है, यह अलग विषय है, परंतु जितना संभव हो मांसाहार ना करे। किसी दिन अगर रात में आपको मांसाहार किया हुआ है और कल व्रत है तो कैसे अपने व्रत को परिपूर्ण करें। तो शास्त्रों में कहा गया है कि आप सभी को व्रत से एक दिन पहले साफ स्वच्छ भोजन करना चाहिए, तामसिक चीज़ों से परहेज करना चाहिए, क्योंकि हम भगवान जी की भक्ति, मंत्र जाप इत्यादि में लगे होते हैं। ऐसी स्थिति में मन विचलित होता है। तो आपका अगर कल व्रत है तो आप सभी को किसी भी अवस्था में मांसाहार नहीं करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए। ऐसी मान्यता है यह व्रत पूजा पाठ को तोड़ता है और इससे पूजा पाठ का फल हमें नहीं मिलता है। अगर ऐसी स्थिति है कि आप भूल गए हैं या आपसे गलती हो गई है, परंतु आपका व्रत जो है किसी भी स्वरूप में आपको करना ही है, तो आप सभी जो है पूर्ण रूप से इस बात का ध्यान रखें कि आपको जिस दिन व्रत है कोशिश तो करनी है अंडा, मीट, मांस, प्याज, लहसुन, बैगन और मसूर की दाल जो है व्रत से एक दिन रात्रि पहले किसी भी अवस्था में नहीं खानी है। परंतु खा चुके हैं, गलती हो गई है, तो आप सभी सुबह उठें सबसे पहले और अपने बालों को धोएं। कहा जाता है मन और तन को पूर्ण रूप से स्वच्छ करना चाहिए। तो आप सभी भगवान जी के आगे क्षमा प्रार्थी हों। उसके पश्चात जो है आप सभी को विशेष तौर पर पूरा स्नान करना चाहिए, बाल धोने चाहिए और उसके बाद जो है आप सभी को पूर्ण रूप से सात बार कुल्ला कर लेना चाहिए और अपने दांत मंजन अच्छे से करना चाहिए। उसके बाद आप व्रत कर सकते हैं, कोई दो राय नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो मन में डर और झिझक की भावना को छोड़िए, व्रत करना जरूरी है, भगवान जी की पूजा भी करनी जरूरी है। ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है कि पाप लगेगा, दोष लगेगा। जितना संभव हो ना करें, जितना अधिक इन चीज़ों का ध्यान रखें।
उतना आपके लिए यह बहुत विशेष जाना जाता है। आप जानते होंगे कई क्षेत्रों में उत्तराखंड और कई में देवी देवताओं को जो है इन चीज़ों का भोग भी लगाया जाता है मांसाहार का, और साथ ही माँ काली का भी, माँ काली को भी जो है इन चीज़ों का भोग कई क्षेत्रों में, मैं एक स्थान की बात नहीं कर रही हूँ, किसी भी क्षेत्र में, जैसे वेस्ट बंगाल इत्यादि में, वहाँ पर तो इन चीज़ों का वो होता ही है। ऐसी स्थिति में इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण भी किया जाता है। तो अपने अपने देखिए सभी के क्षेत्रों की अलग राय है, परंतु जो शास्त्र विधान है पूजा पाठ तो सभी को करनी चाहिए, भले ही वह आपने जो है पुराणों में भी पढ़ा होगा, राक्षस हो दानव हो, सभी भगवान जी की पूजा करते थे, भले ही वह महादेव को अपना आराध्य जानते हों, श्री हरि विष्णु को या माता रानी को, परंतु वह कुलदेवी मैया का पूजन तो करते ही थे। तो भगवान जी की पूजा तो लगती है, ऐसा किसी स्वरूप में नहीं कहा जा सकता है कि नॉनवेज खाने वाले व्यक्तियों की पूजा भगवान जी को नहीं लगती है। लगती है, कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है। आपका मन और तन स्वच्छ है और आप साथ के साथ दूसरों की सेवा पूजा में लगे रहते हैं तो पूजा पाठ तो लगती है, मनोकामना भी पूर्ण होती है, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। परंतु जहाँ तक संभव हो, जिस दिन व्रत हो, जिस दिन आपके घर पर अनुष्ठान हो, पूजा पाठ हो, उस दिन आपको किसी भी अवस्था में इसका सेवन नहीं करना है। यहाँ तक कि भगवान जी के लिए अगर आपके घर पर नॉनवेज बनता है, अंडा मीट मांस बनता है, तो भगवान जी के लिए किसी भी स्वरूप में वह पूजा की थाली, वह पूजा के बर्तन प्रयोग में ना हो, उनके लिए भोग बनता है तो वह बर्तन किसी भी प्रयोग में ना हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। और आपके घर पर अगर आज दिन भर में कभी नॉनवेज इत्यादि, अंडा इत्यादि खाया है तो भगवान जी को जितना संभव हो आप सभी उस दिन स्पर्श ना करें। उस दिन आप सभी अपने बच्चे के हाथ से जो है भगवान जी को भोग लगवा सकती हैं, ड्राई फ्रूट का भोग लगा सकती है, फल इत्यादि का भोग लगा सकती हैं। परंतु अगर ऐसी स्थिति है कि आप सभी जो है विशेष तौर पर अंडा मीट मांस खाए हैं तो मंदिर इत्यादि जाने में भी शास्त्रों में परहेज बताया गया है। बस इस बात का ध्यान रखें कि आप सभी बाल इत्यादि धोकर, स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर भी भगवान जी की पूजा करें और साथ के साथ जो है भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी हों। पूजा पाठ लगता है, ऐसा नहीं है, परंतु नॉनवेज और इन चीज़ों का जितना परहेज हो उतना करें और भगवान जी की पूजा भी आप सभी इसी विधान से करें। जब स्नान ध्यान से निवृत्त हों, पूर्ण रूप से अपने बालों में आप जल का छिड़काव करें, गंगा जल अपने ऊपर डालें, गंगा जल का कुल्ला इत्यादि करें, तभी आप सभी जो है अपने व्रत पूजा आराधना को संपन्न कर सकते हैं। इस तरह से यह जानकारी थी। वीडियो उपयोगी रहती हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में हर हर महादेव लिखना ना भूलें।